नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC ANM सात हज़ार एक सौ नवासी नियुक्ति पत्र शासनादेश नोटिस, नियुक्ति पत्र की तैयारी जोरों पर, विभाग आज खुला। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह तिथि, यूपी के पचहत्तरों जिलों में एक साथ नियुक्ति पत्र वितरण। सभी अपडेट बताऊंगा दोस्तों। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों लखनऊ से खबर बता रहा हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आप लोग को बता रहा हूँ। नियुक्ति पत्र की तैयारी करने के लिए आज भी विभाग खोला गया है। विभाग की सभी कर्मचारी अधिकारियों की छुट्टी कैंसिल कर दी गई है और नियुक्ति पत्र वितरण की तिथि अभी सुनगुनाहट शुरू हो गई है कि इस दिन नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, लेकिन अभी दोस्तों क्लियर नहीं है। जो अपडेट मैं आप लोग को बता रहा हूं, मैंने भी पता किया तो वहां से यही बताया गया कि अभी जो है विभाग में काम चल रहा है। आज जो है एएनएम पर ही काम हो रहा है। जो सात हज़ार एक सौ नवासी अभ्यर्थी हैं, इन सभी एएनएम बहनों के नियुक्ति पत्र पर काम हो रहा है। और जो भी पेंडिंग कार्य हैं, जैसे पेंडिंग कार्य तो ऐसे कुछ भी नहीं रह गए हैं, बस एक बार रीचेकिंग हो रहा है दोस्तों। रीचेकिंग का मतलब हर चीज़ सही है कि नहीं सही है। जब सब कुछ सही रहेगा तो आनंद फानन, देखिए दोस्तों आप लोग को जल्द ही नियुक्ति पत्र के लिए नोटिस देखने को मिलेगा, लेकिन वो भी आनंद फानन देखने को मिलेगा। विभाग में रीचेकिंग की बात कही गई है कि आप सब कुछ चेक कर लीजिए, फिर उसके बाद हमें बताइए। अगर आपकी तरफ से सारी तैयारियां पूर्ण हैं तो फिर हमारी तरफ से एक दिन नियुक्ति पत्र की तिथि घोषित करके एक घंटे का कार्यक्रम रहेगा और सभी जिलों में जो है नियुक्ति पत्र वितरित कर दिया जाएगा। और लेकिन दोस्तों आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि जितने भी अभ्यर्थी हैं ज्ञापन कार्य को रोके ना, ज्ञापन देते रहें। और वितरण समारोह तिथि जो है, देखिए दोस्तों जो लखनऊ में वितरण होगा नियुक्ति पत्र, उनके लिए जो है कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वहाँ पर जो तैयारियाँ होती हैं एक से डेढ़ घंटे में ही तैयारी हो जाती है दोस्तों। जहाँ पर जो सभागार लखनऊ है वहाँ पर वो कॉन्फ्रेंस हॉल है दोस्तों, वहाँ पर सीटें लिमिट होती हैं बैठने के लिए। उसके बाद वहाँ पर पचपन साठ सीटें लगभग नियर अबाउट होती हैं। तो उसी हिसाब से वहाँ पर जब अभ्यर्थी जाएंगे तो अभ्यर्थी के साथ में जो है नोडल अधिकारी भी रहेंगे। तो इस तरह नौ ज़िले के अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। लगभग कुल मिला के नियर अबाउट जहाँ तक बात चल रही है कि पचपन अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, लेकिन उसमें कुछ अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देकर फिर आगे जो है नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा।
तो दोस्तों जो भी अपडेट अभी इतनी ही अपडेट मिली है कि विभाग खुला है और नियुक्ति पत्र पर काम चल रहा है, नियुक्ति पत्र वितरण के लिए जो है। तो दोस्तों जैसे ही आगे और भी अपडेट मिल सकती है। दोस्तों यह अपडेट अभी अभी मिली है हमें, और कुछ अभ्यर्थी एक आध दो लोग अभी हमसे फ़ोन पर बात भी किए कि सर क्या पंद्रह जनवरी सॉरी पंद्रह फरवरी को नियुक्ति पत्र मिलेगा? हमने कहा अभी ऐसी कोई बात नहीं है, जब तक कंफर्म ना हो जाए, लिखित में कोई चीज़ ना मिल जाए, तब तक आप नहीं मानिएगा। तो यानी पंद्रह फरवरी की बात कह रहे हैं, हो सकता है शाम तक कुछ क्लियर हो जाए। जब आज विभाग खुला है तो स्वाभाविक है शाम तक कुछ न कुछ क्लियर ज़रूर होगा, क्योंकि आज जो है बारह तारीख है दोस्तों। और इसके साथ में अगर कुछ होना होगा तो दो दिन तीन दिन पहले नोटिस वगैरह जारी हो जाती है, तो नोटिस के माध्यम से आप लोग को बता दिया जाएगा। जिला अलॉटमेंट, पीडीएफ लिस्ट से लेकर शासनादेश, नोटिस, नियुक्ति पत्र वितरण समारोह तिथि, यह सब जो है दो तीन दिन पहले बता दिया जाएगा। दोस्तों जैसे ही अगली अपडेट कोई निकल कर आएगी अपने वीडियो के माध्यम से मैं ज़रूर बताऊंगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।